Mathematics is not about numbers, equations, competitions और algorithms. It is about understanding. और ये अंडरस्टैंडिंग आती है कि आपके कॉन्सेप्ट कितने क्लियर हैं। तो आइए शुरू करते हैं कॉन्सेप्ट से, क्योंकि अब तो आप लोग भी जानते हैं कि concept is everything. Hello students, this is Rajeev and you are learning on AIMS Academy. तो अब हम करने जा रहे हैं अपना INTRODUCTION OF EXERCISE 7.2 और जो आज का हमारा टॉपिक है that is SECTION FORMULA। अब ये SECTION FORMULA होता क्या है इसके बारे में बात करते हैं। देखिए, जैसा कि आप CLASS 10 में हैं तो आपकी क्लास को क्या किया है, कुछ सेक्शंस में डिवाइड कर दिया है, because एक क्लास में आप सारे आ नहीं पा रहे थे तो आपको कुछ पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया है। यही केस बिल्कुल यहां पर होगा। मान लीजिए आपको कोई एक लाइन दी हुई होगी ए बी, ठीक है, और इसके बीच में, बीच में मतलब कहीं भी, मान लीजिए यहां पर एक कोई पॉइंट होगा सी, जो इस लाइन को टू पार्ट्स में डिवाइड करेगी। मान लीजिए कि ये पूरी जो लाइन है वो है 20 सेंटीमीटर, ठीक है, और ये है आपकी 8 सेंटीमीटर और ये है आपकी 12 सेंटीमीटर, ठीक है। तो अब अगर आप इसका रेशियो निकालें, रेशियो निकालें तो ए सी ओवर बी सी या फिर सी बी, जो भी बोलना चाहे वो बोल सकते हो। तो ए सी की वैल्यू कितनी है 8, ठीक है, और बी सी की वैल्यू कितनी है 12। Now both are divisible by 4, 4 to ज़ा 8 एंड 4 थ्री ज़ा 12, 4 थ्री ज़ा 12। तो ये जो पॉइंट है सी, वो इस ए बी को two is to three ratio में डिवाइड कर रही है। Is that clear? तो ये मतलब है इस सेक्शन का कि ये जो है इस ए बी लाइन को कुछ पार्ट्स में डिवाइड कर रही है, इसीलिए इस पॉइंट को हम क्या बोलेंगे कि ये इसको किसी सेक्शन में डिवाइड कर रही है। अच्छा, अब मान लीजिए कि ये आपको नहीं दिया हुआ है, तो अगर आपको नहीं दिया हुआ होगा तो आप इसको मान लोगे एम वन और इसको मान लोगे एम टू, ठीक है। अब मान लीजिए इन टू पॉइंट्स के कुछ CORRDINATES होंगे, तो मान लीजिए ये पहला CORRDINATE है तो इसीलिए एक्स वन वाई वन, और ये दूसरा CORRDINATE है तो एक्स टू वाई टू, ठीक है। और बीच में एक कोई पॉइंट होगा जो इसको डिवाइड कर रहा होगा, तो उस पॉइंट को या उस CORRDINATE को हमने बोल दिया एक्स एंड वाई, ठीक है। तो इसी सिचुएशन को उठाकर हम समझते हैं ग्राफ में। देखिए ए बी एक लाइन है, पहला CRRDINATE है एक्स वन वाई वन और दूसरा CRRDINATE है एक्स टू वाई टू, ठीक है। और बीच में कोई पॉइंट है P, अभी आप नीचे का ये भूल जाइए, ठीक है। बीच में कोई पॉइंट है P जो इस लाइन को कुछ किसी रेशियो में डिवाइड कर रहा है, तो वो रेशियो क्या होगा, मान लीजिए m is to one, M one is to M two, M one is to M two, ठीक है। अब मैं क्या चाहता हूं, इस CRRDINATE की वैल्यू निकालना चाहता हूं। मैं क्या चाहता हूं, इस CRRDINATE की वैल्यू, मतलब कि एक तो मैं x की वैल्यू निकालना चाहता हूं और दूसरी मैं y की वैल्यू निकालना चाहता हूं। तो इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है m one x two plus m two x one divided by m one plus m two. और जो y का फॉर्मूला होता है बिल्कुल सेम यही होता है। फॉर्मूला क्या होता है, m two y one plus m one, sorry क्या लिख दिया मैंने, m one y two m two y one divided by m one plus M two. ये दोनों फॉर्मूले होते हैं, ठीक है। तो पहला फॉर्मूला है आपका ये x का और दूसरा है ये फॉर्मूला आपका y का, ठीक है। तो आज हम इनको ही डिराइव करके देखेंगे कि ये फॉर्मूले एक्चुअली आए कैसे, ठीक है। तो देखिए बेसिकली हमें क्या करना है, इस CRRDINATE की वैल्यू निकालनी है, है ना। इस CRRDINATE की वैल्यू आप कैसे निकाल सकते हो, देखिए मैंने क्या किया है, ये जो लाइन थी इसको मैंने यहां पर परपेंडिकुलर लिया और इस पॉइंट का नाम रख दिया मैंने S। इससे मैंने एक परपेंडिकुलर लिया और इसका नाम रख दिया मैंने, इसका R और इसका S। इस पर मैंने एक परपेंडिकुलर लिया और इसका नाम रख दिया मैंने T। Is that clear? फिर मैंने क्या किया, इसको ज्वाइन किया और इसको ज्वाइन किया। ऐसे ज्वाइन करने से हुआ क्या, यहां पर एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। क्या हुआ, राइट एंगल ट्रायंगल बन गया, ठीक है। अब हमने डिस्टेंस वाले फॉर्मूले में बिल्कुल यही केस किया था, वही हमें दोबारा से करना है, ठीक है। अच्छा एक बात बताइए, अगर मैं आपसे, मैं पहले इसको मिटा दूं, देखिए इधर, क्या आपको triangle A Q P and triangle A Q P and P C B नजर आ रहे हैं? देखो इधर, क्या आपको triangle A Q P and PCB नजर आ रहे हैं, बिल्कुल नजर आ रहे होंगे। तो देखिए अगर आप इसको सही से देखें तो ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हैं। कैसे सिमिलर हैं? देखिए अगर आप ऐसे टू पैरेलल लाइंस लें और यहां से एक लाइन पास करें तो आपको पता है ये वाला एंगल जो है वो इस वाले एंगल के इक्वल होता है बाय कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स, ठीक है। तो यहां पर सिचुएशन क्या है कि इसको हटा दीजिए और इसको हटा दीजिए और इसको यहां से हटा दीजिए। तो देखिए इधर ये दोनों एंगल्स बिल्कुल यहां पर केस बन रहा है। देखिए अगर इसको और इसको आप हटा दें तो देखो ये वाला एंगल इस वाले एंगल के क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा बाय कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स, ठीक है। तो इसका ये मतलब है कि angle PAQ is equals to angle BPC, ठीक है। रीजन क्या हो जाएगा भाई, कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल, ठीक है। और इसके बाद दूसरा क्या केस हो जाएगा, AQP is equals to angle PCB। इसका रीजन क्या होगा भाई, ईच 90 डिग्री, सिंपल सी बात है, ठीक है। मैं थोड़े सा हाथ साफ कर लूं यार, इंक लग गई। तो देखिए इधर, तो दो एंगल आपको पता है अगर इक्वल हो जाए तो ट्रायंगल्स क्या हो जाते हैं, सिमिलर। तो by S S criteria of similarity triangles क्या हो गए, सिमिलर, ठीक है। और अगर ट्रायंगल्स हो जाते हैं सिमिलर तो फिर आपने एक चीज पढ़ी है, क्या, by BPT theorem. BPT theorem क्या कहती है भाई कि अगर ऐसा है तो इनके साइड्स के रेशियो क्या रहते हैं, सेम। मतलब कि ये वाला ratio AP over BP, AP, AP over PB, अरे क्या लिख रहा हूं मैं, AP over PB is equals to what, AQ over PC and PQ over what, BC। देखो क्या लिखा मैंने, इसका और इसका रेशियो किसके इक्वल होगा, AQ and PC के equal and PQ over BC। देखो अगर आपको ये चीज समझ में नहीं आ रही तो आप पहले जाके ट्रायंगल चैप्टर पढ़िए, ट्रायंगल में आपको ये सिमिलैरिटी की सारी प्रॉपर्टीज बताई हुई, वहां पर आपको समझ में आएगा, ठीक है।
अब देखिए कुछ चीज़ें निकाल लेते हैं हम, इन्हीं चीज़ों से हमें इन सारी साइड्स की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। अब अगर आप सही से देखें तो एपी की वैल्यू क्या हो जाएगी, एपी, एपी तो बड़ा आसान है भाई, एपी की वैल्यू दी हुई है एम वन, ठीक है, यहाँ पे लिख लेते हैं एम वन दी हुई है, एंड पीबी की वैल्यू कितनी दी, दी हुई है देखो एम टू, ठीक है। अब ए क्यू की वैल्यू देखते हैं, ए क्यू, भाई ए क्यू की वैल्यू कैसे निकलेगी, अगर आप सही से देखो तो यहां पर x की वैल्यू है कितनी, देखो x, ठीक है, यहां पर x की वैल्यू है कितनी, x1, ठीक है, और यहां पर x की वैल्यू कितनी है, y, सॉरी x2। तो अब आपको ये चाहिए तो आपको क्या करना होगा, x में से x1 minus करना होगा, तब ये वैल्यू आपको मिलेगी, ठीक है। तो ये वाली वैल्यू आ जाएगी आपकी कितनी, x2 minus नहीं, x minus x one, x minus x one. अब बात करते हैं पीसी की। भाई पीसी की वैल्यू आपको कैसे मिलेगी, अगर आप x2 में से x minus कर दें, x2 में से x minus कर दें तो आपको किसकी वैल्यू मिल जाएगी, पीसी की। तो अब आप क्या कर रहे हैं, x2 minus x, ठीक है। अब आ जाइए आप किस पर, PQ। ये बताइए PQ आपको कैसे मिलेगा। अगर आप बात करें इसकी तो यहां पर y की वैल्यू कितनी है, y, और अगर आप बात करें आप इस Q point की, देखिए इधर इस Q point की, तो आप इधर आइए तो यहां पर y की वैल्यू कितनी है, y1, और अगर इसी तरीके से आप यहां पर देखें तो यहां पर y की वैल्यू कितनी है, y2, ठीक है। अब आपको वैल्यू चाहिए किसकी, PQ की। तो ये PQ कैसे मिलेगा, अगर आप y में से y1 minus कर दें तो आपको PQ की वैल्यू मिल जाएगी। बस यही करना है आपको। क्या किया आपने, PQ की वैल्यू y माइनस वाई वन, ठीक है, ओवर। फिर आपको किसकी चाहिए, देखो इधर भाई PQ की वैल्यू तो आपने निकाल ली, अब किसकी बची, BC। BC की वैल्यू आपको कैसे मिलेगी, अगर आप y2 में से y माइनस कर दें तो आपको PQ, BC की वैल्यू मिल जाएगी। BC की वैल्यू कैसे मिलेगी भाई, y2 में से अगर आप y माइनस कर दें, इसको निकाल दें इस वाली वैल्यू को, तो यही तो मिलेगी। तो यहां पे आपको कैसे मिलेगा, y2 माइनस y, ठीक है। अब आपको क्या करना, बस इसको सॉल्व करना है, आपके वो वाले फॉर्मूले आ जाएंगे। कैसे आ जाएंगे देखिए इधर, मैं यहां से शुरू कर रहा हूं, ठीक है।
देखिए इधर पहले मैं क्या कर रहा हूं, इस y की वैल्यू को हाइड कर रहा हूं क्योंकि ये तीनों इक्वल है, तीनों एक साथ तो ले नहीं सकते। पहले इन दोनों को सॉल्व करेंगे, फिर मैं x की वैल्यू को हाइड कर दूंगा और इन दोनों को सॉल्व करूंगा, ठीक है। तो पहले इनको जब आप कंसीडर करोगे तो m1 over m2 is equals to what, x minus x one upon में x two minus x one x, ठीक है। अब आप क्या कीजिए, क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए, क्रॉस मल्टीप्लाई इसको इससे और इसको इससे। जब आप इसको इससे करेंगे मल्टीप्लाई तो m1 x two minus x is equals to, इसको इससे करोगे तो m2 x minus x one, ठीक है। तो अब आप क्या कीजिए, इसको सॉल्व कीजिए। तो इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो m1 x two minus, इसको इससे करोगे m1 x, ठीक है, इसको इससे करोगे m2 x minus m2 x one, ठीक है। अब आपको वैल्यू किसकी निकालनी है, आपको वैल्यू निकालनी है x की। तो आप क्या कीजिए, सारी x की वैल्यूज को एक तरफ कर लीजिए, ठीक है। तो देखिए यहां पर x है और यहां पर x है, तो इनको एक साइड में लेकर जाइए और इसको इधर लेकर आइए। तो देखिए यहां पर क्या आ जाएगा, m1 x2, ये माइनस में है, इस तरफ आकर प्लस में। यहां पर देखिए, यहां पर देखिए m2x, ये देखिए माइनस में था, उस तरफ जाकर प्लस, तो m1x। दोबारा समझते हैं, हमें उन वैल्यूज को एक तरफ करना है जहां पर x x आ रहा है, ठीक है। तो मैंने क्या किया, ये माइनस में उधर जाकर प्लस, यहां पर x वाली टर्म तो थी, अब इस वाली टर्म को मैं इधर लेकर आ गया, तो यहां पे माइनस में था, इस तरफ जाकर प्लस में, ठीक है। तो अब कुछ नहीं भाई, हमारा आंसर आ चुका है m1 x2 plus m2 x1। देखो यहां से आप क्या कॉमन ले सकते हो, x कॉमन ले सकते हो। तो जब आपने x कॉमन लिया तो यहां बचा m2 m1, ठीक है। अब इसको आगे पीछे करके लिख दो, कुछ फर्क थोड़ा ना पड़ता है। तो ये मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर आकर डिवाइड, तो m1 x2 plus m2 x1 divided by m2 plus m1 is equals to what, x, ठीक है। अब देखो इधर ये वैल्यू यहां पर क्या आ रही है, m2 और m1, इसको आप घुमाकर लिख दो, कुछ फर्क थोड़ा ना पड़ना है क्योंकि प्लस में लिखा हुआ है। तो मैंने क्या किया, m1 को पहले लिख दिया और m2 को बाद में, उससे फर्क नहीं पड़ना है। अब आप जरा चेक कीजिए, मैं क्या कर रहा हूं, इस x की वैल्यू को इधर लिख दे रहा हूं और इसको इधर, कुछ फर्क थोड़ी ना पड़ना है उससे, क्यों? क्योंकि x की वैल्यू उधर लिखी हुई अच्छी नहीं लग रही है। तो अब क्या करेंगे करेंगे हम, x is equals to what, m1 x2 plus m2 x1 upon में m1 plus m2। अब देखो ये जितना देखने में खतरनाक लग रहा है उतना है नहीं। कैसे?
आप देखिए ऊपर m1 plus M two है, नीचे भी m1 plus M two है, तो बस ऐसे याद रखिए, ऊपर m1 plus M two, नीचे भी m1 plus M two. बस m1 के साथ x2 लगाओगे और m2 के साथ x1 लगाओगे, बस इतनी बात याद रखनी है भाई। ऊपर भी m plus one, m one plus M two, नीचे भी m one plus M two. बस ऊपर क्या करोगे, m1 के साथ x2 लगा दोगे एंड m2 के साथ x1, बस आ गया फॉर्मूला। तो इसी तरीके से अगर मैं x को हटाकर y के इक्वल पुट कर दूं तो बिल्कुल x जहां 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 पर आपको x2 नजर आ रहा है वहां y2 आ जाएगा, जहां पर x1 नजर आ रहा है वहां पर y1 नजर आ जाएगा, और जहां पर आपको x नजर आ रहा है वहां पर y नजर आएगा। तो बिल्कुल फॉर्मूला सेम रहने वाला है। और जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो y की वैल्यू आ जाएगी कितनी, m1 y2 plus M two Y one over M one plus two, ठीक है। तो इस तरीके से ये फॉर्मूला होता है डिराइव, ठीक है। तो अब आप क्या करेंगे, जो भी यहां से कैलकुलेट करके x की वैल्यू आएगी, जो भी कैलकुलेट करके x की वैल्यू यहां से आएगी, मान लीजिए इसकी वैल्यू आ जाती है टू और इसकी वैल्यू आ जाती है फोर, तो अब आप उस पॉइंट को क्या करोगे, साथ में लिख दोगे टू कॉमा फोर, बस आपका आंसर आ गया, ठीक है। तो ये था आपका SECTION FORMULA। ये सारी चीजें I hope समझ में आ गई होंगी। आपको बस क्या करना है, ये फॉर्मूले याद करने हैं, ठीक है। आइए देखते हैं इसके कुछ स्पेशल केसेस कि किस तरीके से क्वेश्चंस में हम उनको अप्लाई कर सकते हैं। Please pause the video to note it down. तो आइए देखते हैं कि अगर इस लाइन को, ये जो पॉइंट है वो किसी रेशियो में डिवाइड करता है, ठीक है, और वो रेशियो आपको नहीं पता, ठीक है, या फिर वो रेशियो निकालने के लिए बोलते हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, इसको k is to one ले सकते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब m1 की वैल्यू क्या हो जाएगी k, एंड m2 की वैल्यू क्या हो जाएगी वन, ठीक है। और अगर इन वैल्यूज को आप यहां पर पुट कर दे तो x is equal to what, m1 की वैल्यू k, ठीक है, तो k x two plus m one की एम टू की वैल्यू कितनी है वन, तो यहां पर वन ही आ जाएगा, मतलब कि x one divided by m one की वैल्यू कितनी है k प्लस वन। तो पहला केस आ गया ये, ठीक है। और अगर आप यहां पर देखें तो यहां पर भी बिल्कुल वही केस होने वाला है, एम वन की value k y two plus M two की वैल्यू कितनी है वन, तो क्या बचा y one over k plus M two की वैल्यू कितनी है वन। तो इस CORRDINATE को, भाई CORRDINATE को कैसे लिखा जाता है, CORRDINATE को लिखा जाता है x कॉमा वाई की फॉर्म में। तो आप इस CORRDINATE को कैसे निकाल सकते हो, ऐसे निकाल सकते हो, ठीक है, k x two plus x one divided by k plus one comma K Y two plus Y one over K plus one, ठीक है। तो फॉर्मूला बिल्कुल वही सेम है, लेकिन जब आपको एम वन और एम टू दोनों की वैल्यू नहीं दी हुई होगी तो आप रेशियो क्या ले लोगे, के इज टू वन। उससे आपकी कैलकुलेशन बहुत ईजी हो जाती है क्योंकि सिर्फ एक ही वेरिएबल रह जाता है एंड that is के, उसको आप बड़े ही आराम से सॉल्व करके निकाल सकते हो, ठीक है। ये नोट कीजिए। इसके बाद हम देखेंगे mid point formula, note it down. तो आइए बात करते हैं मिड पॉइंट फॉर्मूले की। तो मिड पॉइंट फॉर्मूला होता क्या है, मान लीजिए ये लाइन है आपकी 20 सेंटीमीटर, तो अगर एपी हो जाए 10 सेंटीमीटर एंड पीबी भी क्या हो जाए 10 सेंटीमीटर, तो अब आप रेशियो निकालेंगे भाई M one over M two का। तो एम वन की वैल्यू कितनी 10 एंड एम टू की वैल्यू भी कितनी 10, तो ऊपर टेन वन ज़ा टेन और नीचे भी टेन वन ज़ा टेन, ठीक है। तो रेशियो क्या आ गया एम वन ओवर एम टू का वन इज टू वन, ठीक है। तो इसका ये मतलब है कि एम वन की वैल्यू भी कितनी होगी 1 और एम टू की वैल्यू भी कितनी होगी 1। तो यहां से आपको मिल गई वैल्यूज किसकी, एम वन की वैल्यू 1 एंड एम टू की वैल्यू भी 1, ठीक है। तो अब आप देखिए इधर, यहां पर बस वैल्यूज पुट करनी है। तो x is equals to M one की value 1 into x two plus M two की value 1 into x one over M one की वैल्यू कितनी 1 प्लस एम टू की वैल्यू भी 1। अब इसको जरा सॉल्व करिए। देखिए जब आप इसको 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स टू आ जाएगा और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स वन आ जाएगा। अब थोड़ा सा तरीके से लिख लेते हैं, एक्स वन की वैल्यू पहले लिख दीजिए और एक्स टू की वैल्यू बाद में, और वन प्लस वन क्या आ जाएगा 2, ठीक है। तो ये फॉर्मूला आ गया आपका एक्स का। इसका मतलब ये है कि अगर आपको बोल दिया है मिड पॉइंट तो वहां पर वो आपको एम वन और एम टू की वैल्यू नहीं देंगे, वहां पर आपको एम वन और एम टू की वैल्यू आपको खुद पुट करनी पड़ेगी, या आपको पता होना चाहिए कि एम वन और एम टू की वैल्यू कितनी है 1 1। या फिर आप क्या करेंगे डायरेक्टली ये वाला फॉर्मूला लगा देंगे, ठीक है। अब आ जाइए y पर, y पर भी बिल्कुल वही यही सेम होने वाला है। इसकी वैल्यू 1 तो यहां पर कितना आ जाएगा y to, इसकी वैल्यू 1 तो यहां पर कितना आ जाएगा वाई वन, यहां पर कितना 1 प्लस वन। थोड़ा सा तरीके से लिख लेते हैं जैसा कि बुक में दिया हुआ है, वाई वन को पहले प्लस वाई टू को बाद में एंड डिवाइडेड बाय 2, ठीक है। तो ये आ गया आपका मिड पॉइंट फॉर्मूला। एग्जाम्पल देकर समझा देता हूं मैं आपको। मान लीजिए ये दे दिया आपको कितना 2 एंड 4, ये दे दिया आपको कितना आ, 4, ये दे दिया आपको कितना, सिक्स एंड एट, ठीक है। अब इसकी वैल्यू निकालनी है भाई, x की वैल्यू निकालनी है आपको। तो देखिए ये m1, ये सॉरी ये x1 एंड ये x2। तो x1 की वैल्यू कितनी है 2 प्लस x2 की वैल्यू कितनी है 6 डिवाइडेड बाय 2, आंसर कितना आएगा 8 डिवाइडेड बाय 2, मतलब कि इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी 4। Y की वैल्यू देखते हैं, y1 की वैल्यू कितनी है 4 एंड y2 की वैल्यू है 8, तो 4 प्लस 8 डिवाइडेड बाय 2 ऐड करो कितना आ रहा है 12, 12 डिवाइडेड बाय 2 मतलब कि आंसर कितना आ जाएगा 6। तो y की वैल्यू कितनी है 6। समझ में आ गई बात? तो इस तरीके से आप x और y की वैल्यू निकाल सकते हैं। और आपको पता है CRRDINATE की वैल्यू होती है x कॉमा y, तो इसका मतलब x की वैल्यू आ रही है 4 और y की वैल्यू, ठीक है। तो ये थी आपकी जितनी भी पॉसिबल वैल्यूज हो सकती थी SECTION FORMULA की डेरिवेशन, फिर एक स्पेशल केस जिसमें आपको रेशियो नहीं दिया हुआ होता है, and third one is mid point formula. दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी और ये सब कुछ समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए मैथ्स की ऐसी ही वीडियोस लेकर आता रहता हूँ। और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना तो बिल्कुल भी मत भूलिए। तो till then take care, bye bye.